हाई गाईज आज मैं आपको निम्बू का सबसे अच्छा चार असान तरीके से बनाना बताऊंगे इसके लिए हम ले लिए हैं निम्बू, मिर्शा, अलेसुन हम निम्बू को चार पीस में कट कर देंगे हम एक जार में खटा और मीठा चार बना के दिखाएंगा और एक में नम्की, पहले हम खटा मीठा बनाएगे पहले पूरे नम्बू मिला लेंगे हम निम्बियों पे सादा नम्ब के साथ काला नम्बू अब इसको जार में हम डाल देंगे इस तरह से इसी जार में हमने निम्बू डाला था अब इसमें हम चीनी डाल देंगे क्योंकि हम लोग खटा और मीठा अचार बना जाएंगे हमने अचार का मसाला बना के रखा हुआ था अब इसी मपण से मिक्स कर जाएंगे अब इसको ढखकर बन करके हम रख देंगे साथ दिनों बाद हमारा आचार तयार हो जाएगा अच्छे से, साथ दिन तक दूब में दिखाते लिए का, तो आपका अचार तयार हो जाए रहा है, इसमें हम मिर्शा और लेसुन मिक्स कर देंगे, अब सब को हम एक जार में डाल देंगे, अचार का मसाला, थोड़ा सा बीच में हम लोग डालेंगे, निम्ग डालने के बार, फिर उपर से डाल देंगे, निम्डू, उपर से फिर हम मसाला डाल देंगे, अचार का, अब इसको हम बर्ग करते हैं, और इसको साथ दिन तक दूब दिखाएंगे, उसके बाद यह हमारा खाने के लिए तयार हो जाएगे, इस तरह से आप अचार बना के खाये, बहुत टे